तो आज मैं अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूँ किस तरह से हम अपनी फेसबुक की जो प्रोफाइल होती है उसको परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं। तो ये जो है मेरी आप देख रहे होंगे ये प्रोफाइल है और यहाँ पे इस पर आप इस तरह से क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगी प्रोफाइल। यहाँ पे हम फ़ोटो वगैरह वीडियो अपलोड करते हैं और यहाँ पे सारे फ्रेंड शो कर रहे हैं मेरे। तो इसको मैं परमानेंटली जो है वो डिलीट करना है तो कैसे करते हैं हम, तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे ये सारी चीज़ें आ रही हैं क्योंकि ये इस पेज के अंदर मेरे प्रॉब्लम है, इसको पेज को मैं कन्वर्ट नहीं कर सकता, वो सॉरी इस प्रोफाइल को मैं कन्वर्ट नहीं कर सकता पेज के अंदर, और इस वजह से मुझे ये डिलीट करनी है। मैंने इनको काफ़ी रिक्वेस्ट वगैरह भी भेजी है फेसबुक को कि कन्वर्ट मुझे करना है अपनी प्रोफाइल को पेज के अंदर, तो ये नहीं कर रहे हैं। तो मैं जो हूँ उसको परमानेंटली डिलीट करता हूँ। मेरी दूसरी जो फेसबुक है उसमें मैं उसको कन्वर्ट कर सकता हूँ, तो मैं उसी पे वर्क करूँगा। तो मैं आपको दिखा दूँ जो मेरे ये फ्रेंड वगैरह हैं इसमें, तो ये सारे हैं यहाँ पे। तो ये जब आप यहाँ पे देखेंगे कि ये फ्रेंड शो कर रहा है तो ये आपकी प्रोफाइल है। अगर यहाँ पे आप देखेंगे फॉलोअर और फॉलोइंग तो वो आपका कन्वर्ट हो जाता है पेज के अंदर। तो ये मेरा कन्वर्ट नहीं हो रहा है, तो अब मैं इस पेज को प्रोफाइल को सॉरी प्रोफाइल को परमानेंटली डिलीट करने जा रहा हूँ। तो देखिए किस तरह से हम करते हैं इसको। तो आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे ये मैसेंजर, ये नोटिफि मैसेंजर है या नोटिफिकेशन है, उसके बराबर में ये आपको फ़ोटो आ रहा होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे अकाउंट आ रहा है लिखा हुआ, इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे इस तरह से, और यहाँ पे आप देखेंगे सेटिंग एंड प्राइवेसी, और उसके बाद आप जाएंगे सेटिंग पे। तो सेटिंग पे जाने के बाद ये इस तरह से सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको ये काफ़ी चीज़ें दिख रही होंगी यहाँ पे। तो मेरा जो है ये जो है यहाँ पे आ रहा है मेटा अकाउंट, तो इसलिए यहाँ पे, और आपका यहाँ पे होगा प्राइवेसी वगैरह, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जाके इस तरह से अगर आपका आ रहा है आप इस पर एक बार जाके चेक करेंगे, क्लिक करेंगे इस तरह से, तो ये आपका ओपन हो जाएगा यहाँ पे। और यहाँ आप जाएंगे देखेंगे अकाउंट है, प्रोफेशनल डिटेल है, पासवर्ड सिक्योरिटी यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं अपनी। तो ये जो है यहाँ से अकाउंट आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं जाऊँगा प्रोफेशनल डिटेल, तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट इन्फो देखेंगे, डेट ऑफ बर्थ देखेंगे, और यहाँ पे आइडेंटिफाई कंफर्मेशन देखेंगे, अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल। तो यहाँ अकाउंट ऑनरशिप जो कंट्रोल है, यहाँ पे आप जैसे ही जाएंगे एक बार इस पर क्लिक करेंगे या चेक करेंगे तो इस तरह से आपका ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है ये अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल। तो यहाँ पे फर्स्ट आप देखेंगे मेमोराइजेशन, और दूसरा जो है डीएक्टिवेशन और डिलीट डिलीशन। तो हमें इसको परमानेंटली डिलीट करना है, डिलीट करना है परमानेंट, ये लिखा है यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। तो ये permanently delete your account and profile, तो हम इस पे जाएंगे और इसको ओपन करेंगे इस तरह से। यहाँ पे हमें इसको जाना है और यहाँ पे देखिए लिखा है और ये अकाउंट जो है यहाँ से हमें डिलीट करना है। अगर आप डीएक्टिवेट करेंगे तो ये आपका थर्टी डेज़ के लिए जो है वो रिमूव नहीं होगा, आपके फ़ोटो वगैरह और वीडियो वगैरह जो है वो सारी चली जाएंगी, लेकिन आपका ये अकाउंट का नाम रहेगा यहाँ पे थर्टी डेज़। अगर आप यहाँ पे कर देंगे तो ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो मैं इसे जाके, मुझे परमानेंट डिलीट करना है तो मैं इसे जाके कंटिन्यू करता हूँ। तो यहाँ पे तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन दिए हैं, इसमें से आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है I expend too much time on Facebook, मतलब मैं जो हूँ बहुत ज़्यादा फेसबुक पे अपना टाइम एक्सपेंड करता हूँ, ख़र्च करता हूँ, तो इस वजह से मैं फेसबुक से बाहर जा रहा हूँ, हट रहा हूँ। तो आप ये भी ले सकते हैं। लिखा है I have a privacy concern, तो इसके अंदर ये है कि प्राइवेट प्राइवेसी है हमारी, मतलब पर्सनल चीज़ें हैं, तो हम चाहते नहीं है किसी और से शेयर करना अपने फ़ोटो वगैरह इस तरह से, तो आप ये भी कर सकते हैं। लिखा है I don't feel safe on Facebook, तो यहाँ पे लिखा है मुझे जो है फेसबुक पे मतलब जो है सेफ़ फील नहीं होता है, मेरे फ़ोटो है कोई और यूज़ करके उसको मिस यूज़ ना करे, तो ये भी आप कर सकते हैं। यहाँ लिखा है माई अकाउंट वॉज हैक, तो ये आप आपका अकाउंट हैक तो नहीं हुआ है, आप लॉगिन कर रहे हैं तो आप जो है इसको ना चूज़ करें। तो I longer find Facebook useful, तो इसको भी आप कर सकते हैं। तो आप, मैं ये फर्स्ट वाला ले देता हूँ कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहा हूँ उसके ऊपर, तो मैंने इसको फर्स्ट वाला लेके और कंटिन्यू कर दिया है, और यहाँ पे मैंने इसको कंटिन्यू कर दिया है यहाँ पे। तो ये यहाँ पे आप देखेंगे परमानेंटली डिलीट अकाउंट, तो यहाँ पे अभी भी आपको चॉइस दे रहे हैं डीएक्टिवेट, कि आप ये सेलेक्ट कर लें तो आपको थर्टी डेज जो है यहाँ पे, तो गो टू एक्टिविटी लॉगिन और डाउनलोड इन्फॉर्मेशन या ट्रांसफ़र इन्फो, तो अगर आप ये चीज़ें चाहते हैं कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपको ये कुछ भी नहीं चाहिए और आपको हंड्रेड परसेंट आप कंफर्म है कि आपको डिलीट करना ही है, ये आपके फ़ोटो वगैरह जो हैं वो सब लॉस हो जाएं कोई बात नहीं है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। नहीं तो आप अपनी चीज़ें लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपके फ़ोटो वगैरह सब आ जाएंगे, यहाँ पढ़ लीजिएगा। तो मेरे में थर्टी फ़ोटो और ट्वेंटी ट्वेंटी वन पोस्ट पोस्ट्स हैं यहाँ पे फेसबुक पे, तो आपको अपने फ़ोटो वगैरह पोस्ट वगैरह चाहिए तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इन्फॉर्मेशन आपकी जो फेसबुक पे थी वो आपको लेना है यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपको कुछ नहीं लेना है आप डायरेक्ट जाओ कंटिन्यू कर दो, और यहाँ पे आपको जिससे आप अपनी प्रोफाइल पासवर्ड से लॉगिन करते हैं वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो मैं अपना, अरे ये पासवर्ड नहीं है मेरा, तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड दूंगा। तो जिस जिस प्रोफाइल को आप जिस पासवर्ड से करते हैं वो आप यहाँ पे पासवर्ड दे दें, मैंने दे दिया, इसको मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। और यहाँ पे डिलीट अकाउंट तो कंफर्म है बिल्कुल, अगर नहीं है तो आप कैंसिल कर सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको करना ही करना है, तो आप डिलीट अकाउंट कर दो।